पुलिस ने एक पक्ष की शिकायत पर दूसरे पक्ष के खिलाब मुकदमा दर्च कर लिया है और मामले की जांच में जुड़ गई है यह वाइरल वीडियो नौइडा के थाना एक्सप्रस वे शेत्र के सेक्टर 134 थी जेपी कॉस्मोस सुसाइटी के पास की है जहां बीती राद दो पक्षो के बीच आपसी काह सुनी को लेकर लाठी डंडो से मारपीट हो गई वहीं पास में कड़े लोगों ने मारपीट का वीडियो बना कर सोचल मीडिया पर डाल दिया जिसके बाद वीडियो खूब वाइरल हो रहा है एडिशनल डिसीपी रनविजे सिंग ने बताया कि बीती राद थाना एक्स्प्रेस वे को दो पक्षो के बीच मारपीट की सूचना मिली सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँच कर जांच करने में जुट गई थी वहीं एक पक्ष ने इस मामले में दूसरे पक्ष पर मुकदमा दर्च करवाया है पुलिस ने आसपास से मिले फुटेज में यह पता चल रहा है कि दूसरे पक्ष के बात भी पक्ष पर हमला किया था जांच में यह बाते भी सामने आई है कि आरोपी पक्ष ने पहले भी वहां कई लोगों के साथ मिस बिहेब किया है पुलिस ने आरोपियों की गिरफतारी के लिए टीम में लगा दी है जल्द ही आरोपियों को गिरफतार कर आगे की वेधानी कारवाई की जाएगी झाल्द में आरोपियों की जाएगी टॉप स्टोरी ब्यूरो के लिए नोईडा से नितिन चौधरी की रिपोर्ट